नमस्कार मित्रों, जय सिया राम, जय श्री कृष्णा। आज मैं आपको अपनी वीडियो के माध्यम से यह बताने जा रहा हूँ कि साल 2023 में जिन व्यक्तियों के नाम का प्रथम अक्षर ऐसे शुरू होता है, उनके लिए जनवरी का महीना कैसा रहेगा। मेरे मित्रों, हर व्यक्ति ये जानना चाहता है कि उसका आने, आगे आने वाला वर्ष कैसा होगा। ये सभी के मन में अभिलाषा होती है कि हम उसका परिवार तथा घर परिवार कैसा रहेगा। जन साल 2000 साल 2023 में आपके लिए ये जानना अत्यंत आवश्यक है। आइए जानते हैं साल 2023 में एस नाम के जातकों के लिए जनवरी के महीने में कैसी उपलब्धियाँ होंगी तथा वो कैसा रहेगा। मेरे मित्रों, शिक्षा के क्षेत्र में साल 2023 में जनवरी का महीना एस नाम के जातकों के लिए मध्यम रहेगा। आपका पढ़ाई लिखाई में मन लगेगा। शनिदेव के प्रभाव के कारण आपके मित्र सहयोगी बाधा बन सकते हैं, परंतु आप पूरी कोशिश कीजिए। आप प्रतियोगी परीक्षा देना चाहते हैं या सामान्य परीक्षा में बैठ रहे हैं, यह महीना आपके लिए उत्तम रहेगा। थोड़े प्रयास से ही आपको सफलता मिलेगी। यदि आप घर से बाहर पढ़ाई कर रहे हैं या मेडिकल इत्यादि की शिक्षा हासिल कर रहे हैं, उसके लिए शनिदेव की कृपा से यह महीना अति उत्तम है। तारीख आठ से लेकर सत्रह तारीख के बीच का समय सर्वोत्तम रहेगा तथा तारीख दस से लेकर अठारह के बीच का समय मध्यम है। प्यार के मामले में यह वर्ष, ये महीना अत्यंत ही उत्तम रहेगा। एस नाम के जातकों के लिए जनवरी का माह अति उत्तम रहेगा। आपकी प्रेमिका से आपके मधुर संबंध बनेंगे तथा प्यार आपको उपहार के तौर से उपहार भी प्राप्त होंगे तथा आपके विवाह की बातचीत भी हो सकती है। अगर आपको, अगर आपके लिए, अगर आपकी इच्छा विवाह करने की तो ये ये महीना आपके लिए अति उत्तम रहेगा। आपके अच्छे रिश्ते बनेंगे। आपका विवाह जनवरी से में हो सकता है तथा विवाह संबंधी आने वाली बाधाएं भी आपकी दूर होंगी। तारीख पाँच से लेकर पंद्रह तक का समय आपके लिए अति उत्तम रहेगा। बीस से उनतीस तारीख के बीच का समय आपके लिए मध्यम है। व्यापार के मामले में एस नाम के जातकों के लिए जनवरी का महीना किसी भी हालत में जनवरी का महीना आपके लिए उत्तम रहेगा। इस माह आपका व्यापार मध्यम रहेगा। आपकी आमदनी के अधिक आमदनी से अधिक खर्चा हो सकता है। तारीख आठ से सत्रह के बीच व्यापार ठीक रहेगा। आपके धन के प्रयास सार्थक होंगे तथा धन संबंधी समस्याएं दूर होंगी। परिवार के मामले में साल 2023 में एस नाम के जातकों के लिए जनवरी का महीना उत्तम रहेगा। आपके परिवार में मांगलिक कार्यक्रम होंगे। आपको पूजा पाठ इत्यादि में पूजा पाठ इत्यादि के शुभ अवसर प्राप्त होंगे। माता पिता पत्नी भाइयों का सहयोग प्राप्त होगा। परिवार में खुशियाँ आएंगी। तारीख से पाँच तारीख पाँच से पच्चीस के बीच का समय अच्छा रहेगा। लेन देन के मामले में जनवरी का महीना मध्यम रहेगा। हो सके तो किसी को पैसा उधार न दें, अन्यथा आपको परेशानी हो सकती है। आपको सात से सोलह के बीच का समय आप लेन देन न करें, क्योंकि शनि की दया से आपके लिए उपयुक्त समय नहीं है। करियर के मामले में यह माह उत्तम रहेगा। थोड़े प्रयास के भाव थोड़े प्रयास से आपको सफलता मिलेगी। अगर आप नौकरी कर रहे हैं तो आपको की पदोन्नति होने की रुकावटें खत्म होंगी तथा आपके कार्य क्षेत्र में आपका सम्मान बढ़ेगा।
सफलता के मामले में यह माह आपके लिए उत्तम रहेगा। यदि आप शनि की दशा आप पर शनि की दशा चल रही है, अतः आपको परिश्रम तो करना ही होगा। बिना परिश्रम के आपको सफलता मिलना मुश्किल हो जाएगा। जनवरी में आपके लिए मध्यम रहेगा। तारीख आठ से सत्रह के बीच का समय आपके लिए सफलता आपको मिल सकती है। मेरे मित्रों, स्वास्थ्य के मामले में यह माह आपके लिए मध्यम रहेगा। साल के शुरुआत में आपको मामूली खांसी, जुकाम इत्यादि की प्रॉब्लम हो सकती है। साल के मध्यम पेट संबंधी दिक्कतें हो सकती हैं। इसके अतिरिक्त सीने इत्यादि में थोड़ी बहुत हल्की फुल्की परेशानी हो सकती है। यदि आपको पहले से कोई दिक्कत या प्रॉब्लम है या आपका शुगर लेवल इत्यादि बढ़ा हुआ है तो आप थोड़ा अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें तो अच्छा रहेगा। पंद्रह पंद्रह तारीख से लेकर सत्ताईस तारीख के बीच का के समय आप स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखिए। आपके लिए हर महीने की, आपके लिए आपके लिए जनवरी माह में आठ, सत्रह, छब्बीस तारीखें बहुत ही श्रेष्ठ रहेंगी। इन तारीखों में के कार्य आपके सफल होंगे। नीलम या लाजवर्त नाम का पत्थर आप बीच की उंगली में धारण करें तो अच्छा रहेगा। आपके लिए लोहा धातु पहनना भी बहुत अधिक लाभदायक रहेगा। नीला व काला रंग आप चाहें तो पहन सकते हैं। शनिवार तथा मंगलवार के दिन आपके लिए शुभ रहेंगे। आइए कुछ सामान्य उपाय जिनको करके आपके लिए ये माह अति उत्तम रहेगा। शनिवार के दिन भगवान शनिदेव के मंदिर में जाएँ, वहाँ शनिदेव को दीपक चढ़ाएँ तथा हनुमान चालीस तथा वहाँ शनिदेव शनि चालीसा का पाठ करें। उपाय नंबर दो, मंगलवार को हनुमान मंदिर में जाकर हनुमान जी को सिंदूर चढ़ाएँ तथा बजरंग बाण तथा हनुमान चालीसा का पाठ करें। इसके अतिरिक्त शनिवार के दिन आप एक कटोरे में कड़ुआ तेल भरकर उसमें अपना चेहरा देखें और उस उस तेल को दान करें तो आपके लिए अति उत्तम रहेगा। माता तथा माता पिता तथा परिवार का आदर करें, काली गाय को मीठी रोटी खिलाएँ। उपरोक्त उपाय करके आपके लिए ये माह अति उत्तम गुजरेगा और आपके बने बिगड़े हुए काम सब इस माह में बन जाएँगे। मेरे मित्रों, यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें तथा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप हमारा आगे आने वाला वीडियो ज़रूर देख सकें। जय सिया राम, जय शनिदेव।